नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हां दोस्तों, मोटापा एक ऐसी समस्या है जिससे मैक्सिमम लोग आज की डेट में ग्रसित हैं, चाहे किसी भी उम्र वर्ग के हों, बच्चे हों, जवान हों या बूढ़े हों, सभी को वेट ज़्यादा होने की प्रॉब्लम हो रही है, फैट ज़्यादा होने की प्रॉब्लम हो रही है, जिसकी वजह से वो ना तो ढंग से अपना दैनिक कार्य निपटा पाते हैं, ना ही किसी पार्टी या कहीं भी जाने में कंफर्ट फील करते हैं। और कंफर्ट से बड़ी बात तो ये है कि बीमारियों का घर बन जाता है शरीर अगर मोटा हो जाए तो। तो अगर आपको ऐसे में घरेलू औषधि मिले जो कि आपके मोटापे को छूमंतर कर दे, वो भी बेहद सस्ती हो, क्योंकि महंगी दवाएं तो उपलब्ध हैं बाज़ार में, लेकिन उनको सभी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। इसलिए हम आज आप सभी के लिए लेकर के आए हैं एक बेहद ही सस्ती और लोकप्रिय कह सकते हैं मोटापा कम करने की औषधि। इसके लिए आपको चाहिए होगा जो सामग्री वो नोट कीजिए। धनिया पत्ता चाहिए होगा आपको, यानी कि हरी धनिया चाहिए होगी थोड़ी सी, नींबू चाहिए होगा आपको, बस इसके बाद पानी रख लीजिए। अब क्या करना है आपको कि धनिया को पीस लीजिए और आधे कप पानी में डाल करके घोल लीजिए। उसमें एक नींबू को काटिए और उसके आधे भाग को निचोड़ दीजिए पूरा। इसके बाद आपको इसे पीना है। अगर आप हर रोज़ सुबह सुबह इस पेय पदार्थ का सेवन करते हैं तो आपका मोटापा बिल्कुल गायब हो जाएगा, छूमंतर हो जाएगा। इसके साथ साथ आप बैलेंस डाइट और मॉर्निंग वॉक का ख्याल ज़रूर रखें। धनिया में विटामिन सी होता है और नींबू में भी विटामिन सी होता है। धनिया में बीटा कैरोटीन, क्लोरोफिल जो कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, इसके अलावा बीपी को कंट्रोल करता है, शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है, किडनी में सुधार लाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भी भरपूर होता है। वैसे ही नींबू में विटामिन सी, डी शरीर को साफ करता है तथा गुर्दे को साफ करता है। सोडियम कम और इसमें पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये किडनी को अच्छी तरह से क्लीन करता है, जिसकी वजह से आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं और आपका पाचन तंत्र जो है वो तंदुरुस्त रहता है। खाया हुआ खाना इजीली डाइजेस्ट होता है, जिसकी वजह से आप मोटापे के शिकार नहीं हो पाते हैं और आपका मोटापा कंट्रोल हो जाता है, आपकी बॉडी सुडौल हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। बेहद ही सस्ती, लोकप्रिय और अच्छी दवा है, जिसका कि कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आप सेवन करके अपने वज़न को कम कर सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।